क्या आपका भी नंबर whatsapp ने बैन कर दिया है? अगर हाँ तो इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने whatsapp पे बैंड हुए नंबर को वापस एक्टिवेट कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि कौन-कौन सी टिप्स है जो आपको यूज़ करना है ताकि आपका नंबर बार-बार whatsapp पे बैन ना हो। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं लक्षित सेठिया, आप देख रहे हैं Social Seller Academy. और हमने एक चीज़ नोटिस की कि बहुत सारे लोग जो whatsapp पे मार्केटिंग करते हैं, whatsapp पे कैंपेन्स करते हैं सॉफ्टवेयर्स के थ्रू, उनका नंबर जो होता है वो ब्लॉक हो जाता है या बैन हो जाता है। अगर आपके भी साथ ये प्रॉब्लम है, आपका whatsapp number बैन हुआ है या ब्लॉक हो गया है whatsapp की तरफ से, आप चाहते हैं कि उस नंबर को रीएक्टिवेट करें, तो जो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिए। मैं आपको step by step पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि किस तरीके से आप वापस एक्टिवेट कर सकते हैं। तो जैसे ही आपका नंबर बैन हुआ होगा, आप whatsapp से ऑटोमेटिकली लॉग आउट हो गए होंगे। फिर आप जैसे ही अगेन अपने नंबर को रजिस्टर करने जाओगे तो आपको कुछ इस तरीके का पॉपअप आ जाएगा जिसमें लिखा होगा कि your number is banned from WhatsApp, और नीचे आपको वहां सपोर्ट की बटन भी आ जाएगी। आपको सिंपली सपोर्ट की बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको एक फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पे फॉर्म में आपको सिंपली लिखना है कि my number is banned from WhatsApp, kindly reactivate it. बस एकदम सिंपल यही दिख रहा है कि my number is banned from WhatsApp, kindly activate it. फिर आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करना है और फिर आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। आपको सिंपली नीचे पे सेलेक्ट करना है कि this doesn't answer my question. जैसे ही आप ये सेलेक्ट करेंगे आपके सामने मेल खुल जाएगा। अगर नहीं खुलता है मेल तो वहां पे ऑप्शन आ जाएगा मेल पे जाने का, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। फिर मेल पे आपको अपनी पूरी डिटेल्स को अच्छे से वेरीफाई करना है, चेक करना है कि सारी चीजें सही से मेंशन है कि नहीं, और उसके बाद आपको इस मेल को सेंड कर देना है। विद इन 24 आवर्स आपका कंफर्मेशन आ जाएगा। कई कई केसेस में तो 5 मिनट में भी आया है, लेकिन ये 90% केसेस में होता है। 90% केसेस में 24 आवर्स के ही अंदर आपका नंबर एक्टिवेट हो जाएगा। अगर मान लो 24 घंटे के अंदर नहीं एक्टिवेट हो रहा है तो आपको ये प्रोसेस को फिर से रिपीट करना है। 3-4 बार, 5 बार आप रिपीट कीजिए। अगर सपोज 10 बार करने के बाद भी आपका नंबर एक्टिवेट नहीं हो रहा है तो आप समझिए कि whatsapp उस नंबर को कभी भी एक्टिवेट नहीं करेगा, क्योंकि उसने उस नंबर को जब ब्लॉक किया या बैन किया तो उसकी सिवियरिटी लेवल बहुत हाई कर दी। हमने ये देखा है कि 90% केसेस में नंबर वापस रीएक्टिवेट हो जाता है। तो मैं भाई उम्मीद करता हूँ, ये दुआ करता हूँ कि आपका भी नंबर जो है एक्टिवेट हो जाए ये प्रोसेस को करने के बाद। लेकिन एक और चीज़ करना चाहता हूँ और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको कौन-कौन सी टिप्स फॉलो करना है ताकि बार-बार ना आपका नंबर बैन ना हो या ब्लॉक ना हो whatsapp से। अगर आप ये 5 टिप्स फॉलो कर लिए ना तो आपका बैन होने का रेशियो बहुत कम हो जाएगा। सबसे पहली टिप है फास्ट मार्केटिंग मत करो। भाई हर किसी को ना बहुत जल्दी बहुत सारे मैसेजेस भेजना है और उसी के कारण ब्लॉक होता है। कभी भी फास्ट मैसेज मत भेजो। आपको हर 2 मैसेज के बाद 10 या 15 सेकंड का इंटरवल रखना है। ये सेटिंग्स आप सॉफ्टवेयर पे जाइए, सॉफ्टवेयर पे सेटिंग्स पे जाइए, सेटिंग्स पे जाने के बाद वहाँ पे ऑप्शन होता है डिले बिटवीन मैसेजेस का, उसको सेट कर लीजिए। हाँ, बाय द वे अगर आपके पास ये बल्क ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर नहीं है whatsapp marketing करने के लिए, जिसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, यहाँ से आप सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, हमेशा ना टेम्पररी नंबर यूज़ कीजिए। कभी भी ना अपना परमानेंट या खुद का नंबर whatsapp marketing के लिए मत यूज़ कीजिए।
हमेशा डमी नंबर या वर्चुअल नंबर्स आते हैं, उनको WhatsApp Marketing के लिए यूज़ कीजिए अगर आप whatsapp पे बल्क मार्केटिंग कर रहे हैं तो। अगर आप कोई ऐसा नंबर यूज़ कर रहे हैं जो आपका नहीं है, आपके दुकान का या आपके बिजनेस का है, और आप चाहते हैं कि ये ब्लॉक ना होए क्योंकि उसमें ऑलरेडी बहुत डेटाबेस है, तो फ्रीक्वेंसी को और स्लो कर दीजिए। इससे क्या होगा, बैनिंग की जो प्रोबेबिलिटी है वो और कम हो जाएगी। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, जब भी आप कोई वर्चुअल नंबर या कोई नया नंबर एक्टिवेट करते हैं तुरंत उसको लगा के कैंपेन करना मत स्टार्ट कीजिए। रुकिए, आप पहले अपनी जो बिजनेस प्रोफाइल है उसको प्रॉपर पूरा फिलअप कर लीजिए अच्छे से, अपनी उस पर डीपी लगाइए, उसके बाद स्टेटस वगैरह डालिए। whatsapp को ये लगना चाहिए कि आप एक पर्सन हैं, आप, आप सिर्फ मार्केटिंग के लिए यूज़ नहीं कर रहे हैं whatsapp को। तो आप कॉन्वर्जेशन भी कीजिए अपने दोस्तों से, अपने फैमिली मेम्बर्स से, एटलीस्ट पाँच दिन तक के उस नंबर को वार्म अप कीजिए। whatsapp को ये ना लगे कि आपने नंबर एक्टिवेट किया और सिर्फ आप आउटगोइंग मैसेजेस ही भेज रहे हैं। चौथी सबसे इंपॉर्टेंट टिप कि जब भी आप WhatsApp Marketing कर रहे हो ना, तो आपकी जितनी भी सेंडर्स लिस्ट है, जितने भी लोगों को आप मैसेज भेज रहे हो, उसमें बीच-बीच में अपना नंबर भी डालो, ताकि whatsapp को ये लगे कि भाई टू वे कॉन्वर्जेशन हो रही है। तो इससे whatsapp को पता चलेगा कि हाँ भाई आप कंप्लीटली अननोन लोगों को whatsapp मैसेज नहीं भेज रहे हो, आप कुछ-कुछ मैसेज जो है वो अपने नोन लोगों को भी भेज रहे हो, जिससे आपकी कॉन्वर्जेशन हो रही है, तो whatsapp आपको बैन नहीं करेगा। और पांचवी और सबसे इंपॉर्टेंट टिप यार, आप मल्टीपल नंबर्स यूज़ करो मार्केटिंग करने के लिए। कभी भी WhatsApp Marketing एक सिंगल नंबर से या दो तीन नंबर से मत करो। अगर आप WhatsApp Marketing एकदम फुल फ्लेज में चालू करना चाहते हो तो आप मल्टीपल नंबर्स लेके करो। देखो यहीं पे ही आपका सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होता है, ठीक है। आप देखो WhatsApp Marketing में जो आपको खर्चा लगता है वो बहुत ज़्यादा कम होता है। आप बाकी किसी भी मीडियम को देख लो, email marketing, Facebook ads, Google ads, SMS marketing, हर में आपको बहुत ज़्यादा पैसा देना पड़ता है। यहाँ पे जो WhatsApp Marketing में मेजर इन्वेस्टमेंट है वो whatsapp नंबर्स की है। अगर सपोज आपकी कंपनी रजिस्टर है तो आप कॉर्पोरेट जियो में जाके बहुत सारे नंबर्स ले सकते हैं। एटलीस्ट मैं आपको बोलूँगा कि 25 टू 30 नंबर्स अपने पास लेके चलो, ताकि आपके पास अच्छे खासे नंबर हों, एक नंबर पे या कुछ नंबर्स में बहुत ज़्यादा प्रेशर ना पड़े। फिर दोस्तों मोबाइल में एक ऐप आता है जिसका नाम है पैरेलल स्पेस, जिससे आप बहुत सारे whatsapp अकाउंट्स क्रिएट कर सकते हैं और हर एक नंबर को आप एक्टिवेट कर सकते हो। और इस तरीके से एक अपना एक सेटअप बना के आप बहुत कम पैसे में लो कॉस्ट मार्केटिंग कर सकते हो whatsapp पे। अच्छा, अगर आपके पास whatsapp का मार्केटिंग सॉफ्टवेयर नहीं है तो उसकी लिंक मैं अगेन आपको बताया हूँ, डिस्क्रिप्शन पे दे दिया हूँ, आप जाके देख सकते हैं। अच्छा, इसके बाद वाली वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि किस तरीके से हमारा जो बल्क ब्रॉडकास्ट सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर को यूज़ किया जाता है और सॉफ्टवेयर में और कौन-कौन से फीचर्स हैं जिससे आपकी whatsapp में ब्लॉक होने की प्रोबेबिलिटी और कम हो सकती है और किस तरीके से आप इफेक्टिवली कैंपेन लगा सकते हो। तो वीडियो जाके देखिए। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक करना। अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो हाँ हमें कमेंट ज़रूर करना है। और हाँ, इसी तरीके की वीडियोस देखने के लिए Social Seller Academy को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आप सभी के लिए ऐसी वीडियोस बनाता रहूँ। मिलते हैं अगली वीडियो में।